Rainbow यानी कि इंद्रधनुष, ये हमें बरसात के दिनों में दिखता है। सूरज जब डूबता है खासकर उस समय हमें ये दिखता है और ये हमें पूरब की दिशा में दिखता है। जिस डायरेक्शन में सूरज डूब रहा होता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में, that mean पूरब की दिशा में हमें ये दिखता है। इसमें बहुत सारे रंग होते हैं, जैसे कि लाल होता है, हरा होता है, पीला होता है, नीला, बैंगनी, ये सब कलर होता है। ये वही सारे कलर्स है। अगर आपने प्रिज्म के थ्रू लाइट का डिस्पर्सन देखा है तो उस समय प्रिज्म से पार होते हुए सूरज का जो व्हाइट लाइट है उसका जो डिस्पर्शन होता है, तो उस समय हमें इस तरह का रंग हमें दिखता है, इस तरह के रंग के लाइट हमें दिखता है। चलिए एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन देख लेते हैं। यहाँ पर ये प्रिज्म है, यहाँ प्रिज्म से हम व्हाइट लाइट को पार करेंगे। यहाँ पतला सा स्लिट से, टॉर्च से निकला हुआ व्हाइट लाइट का एक पतला सा बीम यहाँ से पार होगा और यहाँ से फिर इसका डिस्पर्शन होगा और स्क्रीन में हम उसे देखेंगे। तो यहाँ से देखें, लाइट जला हुआ है और एक पतला सा बीम, लाइट का बीम इस तरह से पार हो रहा है और प्रिज्म के थ्रू वो पास हो रहा है। फिर पास होते हुए पास होते हुए अपोजिट साइड में यहाँ स्क्रीन में देखिए हमें रंग बिरंगा यहाँ पर कलर दिख रहा है। यहाँ पर रेड है, फिर येलो, फिर ग्रीन, इस तरह का कलर्स हमें दिख रहा है। यहाँ पर ब्लू है, वायलेट है, बीच में रेड और येलो के बीच में ऑरेंज भी है। तो ये लाइट का डिस्पर्शन होता है। व्हाइट लाइट इन सारे कलर्स के लाइट से बना हुआ होता है। और हमें जो इंद्रधनुष है, that mean जो rainbow है, वहां पर भी हमें इस तरह का ही कलर दिखता है। देखिए जब प्रिज्म से लाइट का डिस्पर्शन होता है उस समय होता क्या है, देखिए व्हाइट लाइट आया और यहां से रिफ्रैक्ट किया, रिफ्रैक्ट किया तो रिफ्रैक्ट करने से देखिए लाइट का होता है डेविएशन। जिसका वेवलेंथ, जिस लाइट का वेवलेंथ ज्यादा होता है उसका डेविएशन कम होता है, जिसका वेवलेंथ कम होता है उसका डेविएशन ज्यादा होता है। ये अभी तक आपको पता है। देखिए रेड का जो वेवलेंथ है ये रिलेटिवली ज्यादा होता है in comparison to blue violet, तो इसका डेविएशन जो है ये कम होता है। ब्लू वायलेट का डेविएशन ज्यादा होता है, इसीलिए ये आपको नीचे की तरफ दिख रहा है। फिर दूसरे फेज में जब फिर से रिफ्रैक्शन होता है तो ये और भी एक दूसरे से जुदा हो जाता है, दूर हो जाता है। तो देखिए रेड ऊपर की तरफ है और वायलेट ये ज्यादा डेविएशन के कारण ये नीचे की तरफ है। तो इस तरह से जब रिफ्रैक्शन होता है तो लाइट का डेविएशन होता है, कम वेवलेंथ का ज्यादा डेविएशन होता है, ज्यादा वेवलेंथ का कम डेविएशन होता है। अब देखिए यहां से हम कैसे समझेंगे कि इंद्रधनुष जो है, rainbow जो है, उसका फॉर्मेशन किस तरह का होता है। तो देखिए एटमॉस्फेयर में छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं। इन वाटर ड्रॉपलेट्स में लाइट क्या होता है, रिफ्रैक्टेड होता है, इसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। फिर जाके जब बाहर निकलता है तो रेड लाइट और फिर ग्रीन, येलो, ये सारे कलर्स जो है ये अलग-अलग हो जाता है। चलिए एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन देखते हैं। इस तरह से जो व्हाइट लाइट है, व्हाइट लाइट सन से आया, सूरज से आया और यहाँ पर ये रिफ्रैक्ट किया। रिफ्रैक्ट करने से क्या हुआ, ये नॉर्मल के तरफ डेविएटेड हुआ, रेड कम डेविएटेड हुआ और वायलेट जो है ये ज्यादा डेविएटेड हुआ।
अब चलिए सिर्फ रेड रे को लेकर चलते हैं फिलहाल। अब ये जो रेड कलर का रे है ये इस तरह से आया, यहाँ पर इसका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा और फिर से जब ये बाहर निकलेगा यहाँ से तो फिर ये नॉर्मल से दूर डेविएटेड होगा, क्योंकि ये ऑप्टिकली डेंसर मीडियम है, ये ऑप्टिकली रेयरर मीडियम है, क्योंकि ये पानी से बना हुआ है, ड्रॉपलेट पानी से बना हुआ है और इसके सराउंडिंग्स में क्या है, एयर है, तो एयर ऑप्टिकली रेयरर मीडियम होगा और पानी ऑप्टिकली डेंसर मीडियम होगा, तो इसीलिए अब की बार ये नॉर्मल से दूर डेविएट करेगा। तो इस तरह से रेड लाइट का यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ रिफ्रैक्शन हुआ, फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ, फिर यहाँ पर जाके फिर से रिफ्रैक्शन हुआ और ये बाहर निकला। अब चलिए वायलेट को देख लेते हैं। यहाँ से वायलेट का भी रिफ्रैक्शन होगा, ज़्यादा डेविएटेड होगा ये, तो ये इस तरह से आया, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ और ऐसे ये भी बाहर की तरफ निकला। अब जो बाकी कलर्स है जैसे कि येलो हो गया, ग्रीन हो गया, ऑरेंज हो गया, ब्लू हो गया, ये सब कलर्स भी यहाँ बीचों बीच रहेगा, रेड और वायलेट के बीच में रहेगा। चलिए सिर्फ ग्रीन लाइट को लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर ग्रीन लाइट भी इस तरह से आएगा और इन दोनों के बीच पर कहीं पर रहेगा। अब देखिए, मान लें कि हम लोग दो पॉइंट्स को देख रहे हैं, आसमान में दो पॉइंट्स को देख रहे हैं, दो ड्रॉपलेट्स को कंसीडर करते हैं, ये एक ड्रॉपलेट, ये दूसरा ड्रॉपलेट। अब लाइट रे आया, पहला ड्रॉपलेट से इस तरह से रेड बाहर निकला और फिर यहां से ऑरेंज भी बाहर निकला। यहां पर मैं आपको बता दूं, रेड कलर का लाइट इस तरह के रिफ्रैक्शन में इस तरह से जो, जो इंद्रधनुष या जो rainbow बनता है, इस केस में, इस खास केस में ये जो एंगल बनता है, ये एंगल फोर्टी, अ, 42 डिग्री का बनता है, ये 42 डिग्री का एंगल बनाता है। और ये जो वायलेट कलर का लाइट रे है ये, अ, इंसिडेंट रे के साथ 40 डिग्री का एंगल बनाता है, ये आप ध्यान रखें। तो अब देखें ये जो ड्रॉप है, इस ड्रॉपलेट से रेड लाइट यहां तक पहुंचा, हमारे आंखों तक पहुंचा। अब देखिए दूसरा जो ड्रॉपलेट है इसमें भी यही इवेंट होगा, यहां से भी वायलेट बाहर निकलेगा, रेड भी बाहर निकलेगा, लेकिन इस ड्रॉपलेट से रेड नहीं बल्कि वायलेट कलर का लाइट हमारे आंखों तक पहुंच रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें ये वाला जो ड्रॉपलेट है इस जगह पे हमें रेड दिखेगा और इस जगह पे हमें वायलेट दिखेगा, वायलेट हमें नीचे दिखेगा। तो इंद्रधनुष में भी हमें यही चीज दिखता है, नीचे की तरफ हमें ब्लू वायलेट कलर हमें दिखता है और ऊपर की तरफ रेड ऑरेंज ये सब कलर दिखता है, और बीच में होता है येलो ग्रीन, ये सब कलर जो है ये बीच में होता है। तो इस तरह से जो rainbow बनता है जहां पर कि सिर्फ एक बार ड्रॉपलेट के अंदर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है, इस तरह के rainbow को primary rainbow कहा जाता है। एक दूसरे तरह का भी rainbow फॉर्मेशन होता है जिसे कि secondary rainbow कहा जाता है। यहां पर भी देखिए लाइट आया, अंदर गया, उसी तरह से रेड भी डेविएटेड हुआ और फिर वायलेट भी डेविएटेड हुआ, वायलेट ज्यादा डेविएटेड हुआ। यहां पर दो बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है।
अब की बार जो है जब ये बाहर निकलेगा, चूंकि दो बार रिफ्लेक्शन हो रहा है इसीलिए वायलेट अब ज्यादा ज्यादा एंगल बनाएगा इंसिडेंट रे के साथ और रेड इस बार कम एंगल बनाएगा इंसिडेंट रे के साथ। इस केस में ये जो एंगल बनता है ये नियरली 50 डिग्री का एंगल बनता है और वायलेट जो एंगल बनाता है ये नियरली 53 डिग्री का एंगल बनाता है। तो मान ले कि ऑब्जर्वर जो है, ऑब्जर्वर इस जगह पे है। अब दूसरा ड्रॉपलेट में भी यही होगा, इस तरह से ये जो रिफ्रैक्शन हुआ, फिर इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ, फिर रिफ्रैक्शन होके बाहर निकला। तो यहां से अब रेड कलर का लाइट इस जगह पे पहुंच रहा। तो ये ड्रॉपलेट जो है ये रेड दिखेगा और ये ड्रॉपलेट जो है ये वायलेट कलर का दिखेगा। तो इससे जो rainbow बनेगा वो rainbow ऑब्वियसली primary rainbow के ऊपर रहेगा, क्योंकि primary rainbow का एंगुलर रेंज जो है वो 40 टू 42 डिग्री का होता है। और ये secondary rainbow, इसे secondary rainbow कहा जाता है, इस secondary rainbow का जो एंगुलर रेंज है ये 50 से 53 डिग्री का रेंज है। तो यहां पर देखिए आपको दोनों तरह का rainbow दिख रहा है। इस तरह का जब rainbow फॉर्मेशन होता है तो इसे double rainbow कहा जाता है। ये primary rainbow, ये जो है ये primary rainbow है, नीचे आपको दिख रहा है, जिसका रेंज 40 डिग्री से लेके 42 डिग्री का होता है। और यहाँ पर ये जो rainbow है इसे secondary rainbow कहा जाता है, जहां पर कि दो बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है। और इसका जो रेंज है ये 50 से लेके 53 डिग्री का इसका एंगुलर रेंज होता है, इसीलिए ये ऊपर की तरफ हमें दिखता है और primary rainbow हमें नीचे की तरफ दिखता है। और एक खास बात यह है कि primary rainbow के केस में जो रेड कलर का लाइट था ये ऊपर की तरफ था और जो वायलेट लाइट था ये नीचे की तरफ था। लेकिन जो secondary rainbow है इसमें दो बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होने के कारण हमने देखा था कि इस केस में रेड जो है कम एंगल बना रहा है, 50 डिग्री का एंगल बना रहा है, इसीलिए रेड जो है इस बार इस केस में नीचे रहता है और वायलेट कलर जो है ये ऊपर की तरफ रहता है। जस्ट जो कलर कॉम्बिनेशन है ये इन्वर्टेड हो जाता है यहाँ पर, क्योंकि इस केस में दो बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है, इस केस में एक बार टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है। Double rainbow हम इसे कहते हैं। अब अगले टॉपिक में हम ये देखेंगे कि लाइट का स्कैटरिंग से हम क्या समझते हैं, और इससे हम ये भी समझेंगे कि सूरज उगते समय और डूबते समय हमें लाल क्यों दिखता है, लाल ऑरेंज टाइप का दिखता है, लेकिन आसमान का जो कलर है ये ब्लू क्यों होता है। जाते जाते मैं आपको बता दूं कि स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के लिए Ray Optics चैप्टर के सारे वीडियोस का जो playlist है उसका लिंक जो है उस वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।